गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, अब आप इस विषय के वीडियोस एक साथ भी देख सकते हैं। इसके लिए वीडियो के नीचे मेरी चैनल का नाम है, तो चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाएँगे तो इस विषय के वीडियोस एक साथ देख सकेंगे। तो बच्चों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे हिंदी कक्षा छः द्वितीय सत्र का काव्य नंबर पाँच, जय विज्ञान की। तो इस काव्य में है वो विज्ञान के गुणगान किए गए हैं। जय जवान जय किसान का नारा था, उसके साथ जय विज्ञान भी जुड़ गया है। तो नारा होगा जय जवान जय किसान जय विज्ञान, क्योंकि विज्ञान ने है वो हमारे कई सारे काम है वो आसान कर दिए हैं। वैज्ञानिक खोजों की वजह से जो उपकरण बने हैं उनका सारे विश्व में बहुत बड़ा प्रभाव रहा है। उन प्रभावों के कारण ही आज सारा विश्व है वो विभिन्न प्रकार की सुख सुविधाओं का अनुभव कर रहा है। और इस विज्ञान के साथ साथ हमें है वो हमारे मानवता के मूल्य को भूलना नहीं चाहिए और हमारी नैतिक फर्ज है जो राष्ट्रपति राष्ट्र के पति है प्रति है उसको भूलना नहीं चाहिए। तो इस कविता में है वो कवि है वो मानवता की भावना को जागृत करना चाहते हैं और विज्ञान के जो भी शोध हुई है नए नए उन सभी का उपयोग है वो अच्छी तरह से करे। विज्ञान की जो शोध हुई है उसका कई लोग है वो बुरी तरीके से भी इस्तेमाल करते हैं, इसलिए उन सभी उपकरणों का है वो हमें अच्छी तरह से इस्तेमाल करना चाहिए, किसी बुरे कामों में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जय जवान की जय किसान की जय हो जय विज्ञान की। इसलिए यह कहा गया है कि जैसे किसानों की जय कहा गया है क्योंकि किसान है वो हमें अन्न पूर्ण देते हैं और इस अन्न को खाकर है हम वो स्वास्थ्य बना सकते हैं। और जय जवान की इसलिए कहा गया है क्योंकि जवान है वो हमारे राष्ट्र के रक्षक है। आतंकवादियों दुश्मनों को किसी को भी हमारे देश में घुसने नहीं देते और अपनी जान दे देते हैं, पर राष्ट्र पर आँच नहीं आने देते, राष्ट्र का बुरा करने नहीं देते। इसलिए वो है जवान है वो देश की सीमाओं पर अड़ग रहकर खड़े हैं और हमारे देश की सेवा कर रहे हैं, इसलिए जवानों की भी जय कहा है। और फिर आगे है वो विज्ञान की जय कहा है, क्योंकि विज्ञान ने है वो नित नए आयामों से हमें विभिन्न सुख सुविधाएँ दी है। उसके जो नए नए उपकरण है उससे हमारा काम है वो आसान हो गया है।
इस तरह है kavi kah rahe हैं, जवान की जय हो, किसान की और विज्ञान की जय हो। वैज्ञानिक आविष्कारों से जो सुविधाओं का क्रम शुरू हुआ, उनसे लोगों के सुख भोग में वृद्धि हुई है। इनके कारण समय और shakti का भी बचत होती है। जादू की तरह विकास शक्य बना है। नए नए साधन बनाए गए हैं। आज इन नए अनुसंधानों का जय जयकार हो रहा है। सुविधाओं का शुरू सिलसिला विलासिता की खुशबू है। बचत समय की और shakti की अब विकास का जादू है। नए नए उपकरण बनाए, नूतन अनुसान अनुसंधान की जय जवान की जय किसान की जय हो विज्ञान की। तो मैंने पहले जैसे किया कहा है कि हमें है वो विज्ञान ने अनेक सुविधाएँ दी है, जैसे एसी, पंखे, टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर आदि। और इसी का सिलसिला है वो जो शुरू हुआ है वो अभी तक खत्म नहीं हुआ, वो आगे ही आगे बढ़ता जाता है, जिससे हमारे समय और shakti की भी बचत हो रही है। और इन नए नए उपकरणों का उपयोग करना भी हम सीख गए हैं। और कई सारे अनुसंधान हुए हैं, जैसे हमारे भारत देश में है वो उससे ग्रह छोड़े जाते हैं, उपग्रह छोड़े जाते हैं जो दूसरे ग्रह पर जाते हैं, जैसे मंगल ग्रह पर छोड़े हैं, छोड़े हैं, चंद्र पर भी हमारे उपग्रह है वो गए हैं। इस तरह नए नए अनुसंधान किए गए हैं। फिर मोबाइल पर बातें करिए, पेजर फैक्स मुस्कुराते, पल में जयपुर पल में मथुरा मानव आज पहुँच जाते। विजय श्री मिलती जिस पथ पर डगर वही आसान की। जय जवान की जय किसान की जय हो विज्ञान की। तो बच्चों इसमें है मोबाइल पर बातें कीजिए और फिर पेजर और फैक्स का उपयोग कीजिए। आज है वो लोग पल भर में मथुरा और जयपुर पहुँच जाते हैं हवा प्लेन से यानी हवाई जहाज से, जिस पर चलने से जल्दी पहुँचने का आनंद मिले। विज्ञान ने वह रास्ता आसान कर दिया है। आगे है कंप्यूटर की क्रांति आ गई, इंटरनेट की परछाई, अधर अधर पर खुशहाली है, अधर यानी होठों पर यानी उसके मुख पर। गंगा यमुना लहराई, बच्चे नई सदी के बोले, दुनी अपनी शान की। जय जवान की जय किसान की जय हो विज्ञान की। दुनी यानी दोगुनी, अपनी शान दोगुनी हो गई है इन सारी सुविधाओं के कारण। जैसे कंप्यूटर के कारण जीवन में है वो बदलाव आ गया है, इंटरनेट सबको सुख दे रहा है और इसके उपयोग से सबके होठों पर है वो मुस्कानें आ गई है, जैसे उन पर खुशियों की गंगा जमुना लहरा रही हो। इस नई सदी के बच्चे हैं वो पिछली सदी के बच्चों की अपेक्षा दुगुना गर्व अनुभव कर रहे, क्योंकि इस सदी के बच्चों में और पिछली सदी के बच्चों में कई सारे अंतर है, क्योंकि पिछली सदी में या पिछले 20 वर्षों में भी जितना विज्ञान ने उपकरण नहीं खोजे थे उतने अभी खोज लिए है, इसलिए विज्ञान की भी जय कह रहे हैं। चले समय के साथ तभी तो दुनिया में यश पाएँगे, इस वसुधा पर स्वर्ण सवेरा निज प्रयास से लाएँगे। फिर करनी शुरुआत सभी को मानवता के गान की। तो देखिए, चले समय के साथ तभी, यदि हम समय के साथ चलेंगे, यानी विज्ञान ने जो उपकरण बनाए हैं उस उपकरणों का इस्तेमाल करना सीखेंगे तो हमारे काम और शक्ति का भी बचाव होगा। और हमें है वो समय के साथ चलते जाएँगे तो दुनिया में यश पाएँगे, यानी हम अपना नाम कर सकेंगे। और इस सुविधा, इस वसुधा पर स्वर्ण सवेरा, स्वर्ण यानी सोनेरी सवेरा लाएँगे। वसुधा यानी इस धरती पर सोनेरी सवेरा हम है वो अपने प्रयासों से लाएँगे। हम है इस उपकरणों का उपयोग करना सीखेंगे और आगे बढ़कर आगे बढ़कर हम है वो नए उपकरण भी बनाने की शुरुआत कर सकते हैं। देश की सेवा में हम है कुछ अपना योगदान दे सकते हैं। फिर करनी शुरुआत सभी को मानवता के गान की। और इन सभी विज्ञान के उपकरणों की हम जो खोज हुई है उसका उपयोग करके भी हमें है वो अपनी मानवता नहीं भूलनी चाहिए। जैसे मानवता के लिए जो विज्ञान ने उपकरण बनाए हैं उसको मानवता के खुशी के लिए उपयोग में लाए, उसके दुखों के लिए नहीं, उसके उपयोगों का, उसके उपकरणों का है वो सदुपयोग करना चाहिए, दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। तो कवि कह रहे हैं कि इस हम समय के साथ चले तो ही दुनिया में यश पाएँगे। हम अपने प्रयत्नों से इस धरती पर सुनहरी सुबह लाएँगे और हमें मानवता के गीतों की फिर शुरुआत करनी चाहिए, यानी मानवता का धर्म भूलना नहीं चाहिए। तो बच्चों, इस कविता में कवि कह रहे हैं कि हमें है वो जवान और किसानों के साथ विज्ञान की भी जय बुलानी चाहिए, क्योंकि विज्ञान ने हमारे कई सारे काम है वो आसान कर दिए हैं, जिससे हमारे समय और शक्ति का बचाव हो सके। तो बच्चों, यहाँ पर काव्य खत्म होता है। अगले वीडियो में हम इस काव्य का अभ्यास सीखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।